Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम class eight I C S C M L Agarwal exercise nine point one के क्वेश्चन नंबर एट से आपको बताएँगे। ओके बेटा, देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन। कह रहा है in a model of a ship the mast flag staff is six centimetre high while the mast of the actual ship is nine metre high. अच्छा, कह रहा है शिप का मॉडल आपको दिया हुआ है। जाहिर सी बात है, आप अगर म्यूजियम वगैरह जाएं तो वहाँ पे हर चीज़ के मॉडल रखे होते हैं, ठीक है। जैसे अगर इंडिया गेट है तो इंडिया गेट को कोई छोटा सा बेटा कोई बना के रखे होगा, ठीक है। आर्टिस्ट लोग ने इंडिया गेट की तरह ही कोई छोटी सी चीज़ बना के रखी होगी, उसको आप क्या कहते हैं, मॉडल कहते हैं। वही चीज़ इसमें भी कह रहा है कि अगर किसी शिप का जो मास्ट है यानी फ्लैग स्टाफ, यानी, यानी जहाँ पे शिप में झंडा लगाया जाता है, वो अगर किसी मॉडल का छः सेंटीमीटर है, हाई है, जबकि जो एक्चुअल में शिप का जो फ्लैग स्टाफ था, यानी जो असली की शिप में जो झंडा लगाने की जगह थी वो नौ मीटर हाई थी और मॉडल में कितना है, छः सेंटीमीटर हाई है, ठीक है। कह रहा है if the length of the ship is thirty three metre, how long is the model of the ship. कह रहा है अगर शिप की लेंथ थर्टी थ्री मीटर है एक्चुअल में, तो जो मॉडल है यानी जो शिप का मॉडल है उसकी लेंथ कितनी होगी। समझ में आया? एक बार फिर से समझ लो। झंडा लगाने की जगह मॉडल वाली शिप में छः सेंटीमीटर हाई थी, एक्चुअल लेंथ में कितनी थी, नौ सेंटीमीटर हाई, सॉरी नौ मीटर हाई। उसी तरीके से अगर शिप की एक्चुअल लेंथ थर्टी थ्री मीटर है तो मॉडल वाली शिप की लेंथ कितनी होगी, ठीक है। समझ में आया? दोनों एक दूसरे के क्या है, डायरेक्ट वेरिएशन में है, ठीक है। देखो सॉल्यूशन डायरेक्ट वेरिएशन में है तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कैसे सॉल्व करते हैं प्रीवियस वीडियो में, ठीक है। देखो कैसे, छः सेंटीमीटर है इसका क्या, इसका क्या model, flag staff, flag staff किसका, मॉडल वाली शिप का छः सेंटीमीटर है, अपॉन में लिखना चाहो तो लिख लो छः सेंटीमीटर। एक्चुअल शिप का फ्लैग स्टाफ कितना है, नौ मीटर, नौ मीटर, ठीक है, इज इक्वल टू, उसके बाद क्या दिया है, if the length of the ship is thirty three metre, यानी एक्चुअल लेंथ शिप की कितनी है, थर्टी थ्री मीटर है, तो एक्चुअल, एक्चुअल वाला तो मैंने नीचे लिखा है, ठीक है, तो ये हो जाएगा थर्टी थ्री मीटर, ठीक है ना बेटा। उसके बाद क्या पूछ रहा है, how long is the model of the ship, यानी जो है <clears throat> समझना एक बार, how long is the model of the ship, यानी जो शिप का मॉडल है, यानी जो मॉडल लेंथ है शिप की वो कितनी है, तो इसको आप क्या मान लीजिए, एक्स मान लीजिए। समझ में आया कि नहीं आया? एक बार फिर से समझ लो। छः सेंटीमीटर क्या था आपका? फ्लैग स्टाफ यानी झंडा लगाने की जगह मॉडल में। एक्स क्या है आपका? शिप की लेंथ मॉडल में। नाइन मीटर क्या था? झंडा लगाने की जगह एक्चुअल शिप में। थर्टी थ्री मीटर क्या है? शिप की लेंथ एक्चुअल में। ठीक है, नीचे क्या है डिनोमिनेटर में? दोनों एक्चुअल एक्चुअल है, ऊपर क्या है? दोनों मॉडल मॉडल है। ठीक है, एक्स की वैल्यू पता कर लो, आंसर आ जाएगा। देखो कैसे पता करेंगे, सिक्स इंटू ये थर्टी थ्री मीटर है, इसको आप सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लोगे, कैसे करोगे? हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके कर दीजिए। ये इधर गया है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई भी कर देंगे अपॉन में, समझना बेटा। ये कितना दिया है? नाइन मीटर, इसको भी सेंटीमीटर में करेंगे। क्यों करेंगे सेंटीमीटर में पता है ना, क्योंकि ये तीनों यूनिट क्या होनी चाहिए, एक में होनी चाहिए, एक यूनिट में होनी चाहिए। एक सेंटीमीटर में है, दो मीटर में है, तो मीटर वाली को मैंने सेंटीमीटर में कर दिया हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके। क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। ओके, इसके बाद देखो हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल आउट हो गया, थ्री से रिड्यूस करो, थ्री टू ज़ा थ्री थ्री ज़ा, फिर थ्री से रिड्यूस करो, थ्री वन ज़ा थ्री इलेवन ज़ा। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, टू को इलेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आएगा? ट्वेंटी टू, ठीक है ना। और साथ में कितना आएगा, ये आप इसका पता कर रहे हैं, ये सेंटीमीटर में तो ये भी किसमें हो जाएगा, सेंटीमीटर में। यानी जो शिप की लेंथ मॉडल की, मॉडल यानी जो म्यूजियम में रखा जाएगा मॉडल, उसमें जो शिप की लेंथ होगी वो कितनी होगी, बाईस सेंटीमीटर। क्लियर है बेटा अच्छे से? चलो फटाक से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूँ, जल्दी से ले लो। चलो शाबाश, क्लियर है बेटा अच्छे से। चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, समझिएगा थोड़ा सा क्या दिया हुआ जरा देखिए। कह रहा है the mass of an aluminium rod varies directly with its length. If a 16 centimeter long rod has a mass of 192 meter, 192 gram, find the length of the rod whose mass is 105 gram. बहुत आसान है, देख लो। क्वेश्चन में कह भी दिया है कि ये दोनों क्या कर रहे हैं, डायरेक्टली वेरिएट कर रहे हैं, यानी जितनी ज़्यादा आपकी रॉड की लेंथ होगी उतना ही ज़्यादा उसका मास होगा, यानी कि उसका वजन होगा। ठीक है, एक केस दिया हुआ आपको, अगर 16 सेंटीमीटर का रॉड है, 16 सेंटीमीटर लंबा रॉड है, तो उसका वजन दिया है 192 ग्राम। तो कह रहा है किस लेंथ का हम रॉड लें कि उसका वजन कितना हो, 105 ग्राम हो। बहुत आसानी निकाल लोगे, देखो कैसे लेंगे, हो जाएगा 16 अपॉन 192। अच्छा 16 क्या है आपकी रॉड की लेंथ है, तो यहाँ पे भी क्या रहेगी, रॉड की लेंथ रहेगी। यहाँ पे दूसरी बार में रॉड की लेंथ नहीं दी हुई है, तो आप किसको क्या मानोगे, एक्स मान लोगे अपॉन में 192 क्या है, ग्राम में है, तो इसके नीचे भी क्या रहेगा, ग्राम में रहेगा, तो 105 ग्राम। ठीक है, एक्स की वैल्यू पता कर लो, आंसर आ जाएगा। कितना हो जाएगा, 16 इंटू वन ज़ीरो फाइव अपॉन में वन नाइन्टी टू। क्लियर है? एक्स की वैल्यू है ये, पता कर लो। देखो सिक्सटीन से रिड्यूस कर सकते हैं, बिल्कुल समझना। सिक्सटीन वन सिक्सटीन, नाइनटीन में से सिक्सटीन माइनस करेंगे थ्री आएगा, साथ में two, thirty two. Thirty two क्या सिक्सटीन के टेबल में जाता है? बिल्कुल जाता है, टू बार में। क्लियर है? थ्री से रिड्यूस करो, थ्री फोर ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है ना, और ये क्या हो जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन और फाइव, फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ा। आंसर कितना है एक्स की वैल्यू? थर्टी फाइव अपॉन में फोर, ठीक है। इसको अगर डेसिमल में ले जाना चाहो तो ले जा सकते हो, ठीक है ना। डेसिमल तो सॉल्व कर लोगे कि नहीं कर पाओगे? नहीं कर पाओगे तो बता दो बेटा अच्छे से। ओके, देखो फोर एट ज़ा कितना होगा, थर्टी टू होगा। थर्टी फाइव में से थर्टी टू माइनस करेंगे, थ्री बचेगा, पॉइंट लगेगा, ज़ीरो बढ़ेगा। फोर सेवन जा, पॉइंट लग के ज़ीरो बढ़ गया, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फिर बचेगा टू, आगे पॉइंट लगा है ज़ीरो लगा देंगे। ये तो कर लोगे ना पॉइंट वाला डिवीजन, मैं अपने से कर रहा हूँ, ठीक है। टू ज़ीरो ट्वेंटी यानी फाइव बार में आंसर कितना आएगा, eight point seven five centimetre. यानी जिस रॉड का मास 105 ग्राम होगा उसकी लेंथ कितनी हो जाएगी, eight point seven five centimetre. Clear है बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं। चलो फटाक से इसका स्क्रीनशॉट लो, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूँ। चलो बेटा शाबाश ले लो। चलिए क्या कह रहा है, Anita has to drive from village A to village B. She measures a distance of 3.5 centimetre between these villages on the map. What is the actual distance between the villages if the map scale is 1 centimeter is equal to 20 kilometer? ये तो बहुत आसान है, हद से ज़्यादा आसान है। देखो कह रहा है अनीता को एक गांव से दूसरे गांव जाना है, विलेज ए से विलेज बी जाना है, ठीक है। उसने जो दोनों गांव के बीच का डिस्टेंस मेजर किया है वो है 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। उसने तो, उसने जो दोनों गांव के बीच का डिस्टेंस मेजर किया है वो कितना दिया है, 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है, समझना बेटा। उसके बाद क्या कह रहा है, what is the actual distance between the villages. उन दोनों गांव के बीच का एक्चुअल डिस्टेंस कितना है। अगर एक सेंटीमीटर जो मैप में देखा जा रहा है उसका 20 किलोमीटर एक्चुअल में है, ठीक है। समझना बहुत आसान है। एक सेंटीमीटर का डिस्टेंस है 20 किलोमीटर, तो 3.5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस कितना हो जाएगा, उसको 20 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। दोनों, दोनों बेटा डायरेक्टली वेरिएट है, डायरेक्ट वेरिएशन में है, ठीक है। भैया जितना ज़्यादा डिस्टेंस मैप में होगा उतना ही ज़्यादा डिस्टेंस क्या होगा, एक्चुअल में होगा। यही चीज़ तो होगी ना। समझ रहे मेरी बात कि नहीं समझ रहे? चलो या आप इसको डायरेक्ट यूनिटरी मेथड से भी कर सकते हैं कि भैया एक सेंटीमीटर अगर 20 किलोमीटर के बराबर है तो 3.5 सेंटीमीटर किसके बराबर हो जाएगा? 3.5 इंटू ट्वेंटी कर देंगे। क्लियर है ना? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? चलो ऐसे ही कर लो सीधे से यूनिटरी मेथड से कि भैया अगर वन सेंटीमीटर है आपका कितना? ट्वेंटी किलोमीटर, तो थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर कितना हो जाएगा? बताओ कितना हो जाएगा? डायरेक्ट इसको क्या करेंगे, थ्री पॉइंट फाइव से ट्वेंटी को मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। आंसर कितना आएगा इसका? सेवेंटी मेरे ख्याल से आएगा, ठीक है। हाँ, थर्टी फाइव को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे सेवन हंड्रेड आएगा, पीछे से एक के बाद पॉइंट लगा देंगे तो कितना हो जाएगा? सेवेंटी हो जाएगा साथ में किलोमीटर। यानी दोनों गांव के बीच का डिस्टेंस कितना है? सेवेंटी किलोमीटर है। समझ में आया बेटा अच्छे से? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। स्टूडेंट अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.